नमस्कार दोस्तों, मैं आपका होस्ट लोकेंद्र कुमार और आज के वीडियो में हम बात करेंगे Giardia के बारे में। Giardia क्या है ये भी जानेंगे, Giardia का जो मॉडल है वो किस तरह से आप बना सकते हैं, कौन-कौन सी ऐसी चीज़ें उसमें रहती हैं, स्ट्रक्चर्स के बारे में जानेंगे, उनके फंक्शंस के बारे में जानेंगे। तो आप देखेंगे इस तरह की इलस्ट्रेशन जो है वो फ्रॉम स्क्रैच मैं क्रिएट करूँगा। हालांकि जो इंडिविजुअल कंपोनेंट्स है वो ऑलरेडी मैं डिज़ाइन कर चुका हूँ। अगर आप चैनल में नए हैं, पहली बार ऐसे वीडियो देख रहे हैं, तो आप दूसरे वीडियोस भी देखिए, आपको आइडिया लग जाएगा कि किस तरह से जो है वो इसमें हम यूजिंग इलस्ट्रेशन जो है इन्फॉर्मेशन को कन्वे करते हैं, उस टॉपिक को अंडरस्टैंड करते हैं। तो इसमें भी देखिए बहुत ही इंटरेस्टिंग इलस्ट्रेशन आपको दिख रही होगी, like a human face, human face की तरह दिखता है Giardia. Giardia क्या है उसके बारे में जानेंगे, Giardia क्यों इतना इंपॉर्टेंट है, और जैसा कि हम लोग अभी कवर कर रहे हैं, parasites हम कर रहे हैं, तो इसी का पार्ट है Giardia. Giardia is also a parasite, right. तो Giardia जो है एक छोटा parasite है जो कि diarrheal disease काउज करता है। इस डिजीज़ का नाम है giardiasis और ये कहीं भी हो सकता है, ये soil के ऊपर, food के ऊपर, water के ऊपर। ज़्यादातर जो इन्फेक्शन इसकी वजह से होता है वो contaminated food, water की वजह से होता है। अगर आप गोलगप्पे खाने के शौकीन हैं, उसमें जो पानी, उसमें Giardia पाया जाता है, अगर उसमें अनहाइजीनिक प्रैक्टिसेस हो रही हों, contaminated water किसी में भी यूज़ हो रहा हो, तो Giardia वहाँ पे प्रेवलेंट हो सकता है। और ये कहाँ से आएगा? ये ह्यूमन feces से आएगा और उसकी वजह से जो वाटर कंटेमिनेट होगा, तो इसी तरह से इसकी साइकिल जो है चलती रहेगी। तो हम जानेंगे इसमें कौन-कौन सी चीज़ें हैं, कौन-कौन सी चीज़ें इंपॉर्टेंट रहती हैं, और सारी चीज़ें जो हैं इनको लेके एक फाइनल कॉम्पोनेंट भी हम डिज़ाइन करेंगे, तो वहाँ से आपको आइडिया लग जाएगा कि अगर आपको अगर इसका प्रोजेक्ट बनाना है तो आपको ये सारी चीज़ें इंडिविजुअली क्रिएट करनी पड़ेंगी, then you can combine them together. चलिए शुरू करते हैं इलस्ट्रेशन और इसके बारे में भी जानते हैं। और इसके बारे में जैसा हम यू नो हमारे सारे वीडियोस में करते हैं, एक एक करके इन स्ट्रक्चर्स को ड्रॉ करेंगे और एक एक करके उनके फंक्शंस को भी जानेंगे। तो चलिए नेक्स्ट स्लाइड में चलते हैं। नेक्स्ट स्लाइड में आप देख रहे हैं कि इस तरफ लेबल है मेरे पास और इस तरफ जो है कंपोनेंट्स हैं। So I start with the outer outer most body part of Giardia जो हमने देखा था, उसमें थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ उसको। तो इस तरह से कोई भी चीज़ आप डिज़ाइन कर सकते हैं। पीपीटी में, पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन में सिंपल इलस्ट्रेशंस आप डिज़ाइन कर सकते हैं। अलग अलग सॉफ्टवेयर्स हैं, जैसे इंकस्केप हो गया, उसको भी आप यूज़ कर सकते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट आप उसको यूज़ कर सकते हैं। बहुत सारे ऑप्शन आपके पास अवेलेबल हैं। This is Giardia's body, तो एक लेआउट इसको मिल जाता है। और Giardia के बारे में अगर मैं बात करूं, इसका साइज़ जो रहता है वो, इसकी विड्थ की अगर बात करें तो लेंथ में तो पाँच से पंद्रह माइक्रॉन, तो थोड़ा लंबा है, और विड्थ में दस से सॉरी लेंथ में आपके पास दस से बीस माइक्रॉन आ जाता है माइक्रोमीटर, और पाँच से पंद्रह माइक्रोमीटर आ जाता है विड्थ में। तो आप समझ रहे होंगे कि माइक्रोमीटर की बात करेंगे तो बहुत ही टाइनी टाइनी माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिज्म है, करेक्ट। parasites को जब भी हम डिस्कस करते हैं, बहुत सारे parasites हैं, वॉर्म्स हैं, वो तो नेक्ड आई से दिख जाते हैं, लेकिन कुछ एक parasites होते हैं वो बहुत ही छोटे होते हैं। तो इसमें Giardia एक one of the important parasite है। अगर cellular structure की बात करें तो ये Giardia जो है ये eukaryotic organism है, ये आपने ध्यान रखना है। माइक्रोस्कोपिक तो है बट इट इज़ eukaryotic, यानी इसके पास न्यूक्लियस होगा, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होगी, उसके अंदर क्रोमेटिन होगा, ये सारी चीज़ें होंगी। और जो eukaryotic सेल्स में टिपिकल ऑर्गेनलीज रहती हैं वो भी इसमें रहेंगी। हालांकि हम उन चीज़ों को डिज़ाइन नहीं करेंगे, हम मेन इसके कंपोनेंट्स को डिज़ाइन करेंगे, लेकिन आपने वो मान के चलना है कि these are the things that will be there. Next flagella से शुरू करते हैं। आपके पास चार पेयर।
Giardia के flagella आ जाते हैं। One is this on the top, middle में आपके पास आ जाएंगे, करेक्ट। इसको मैं थोड़ा सा, मुझे आप टाइम दीजिए बिकॉज इसको इस तरह से एडजस्ट करना होगा ताकि जो हमने इनिशियल जो हमने देखी थी इलस्ट्रेशन उसकी तरह हो। ये आ गया pair number one, next is pair number two, क्योंकि ये सारे जो हैं ऑन द टॉप होंगे ऑन दिस बॉडी, तो इनको मैं ऑन द टॉप रख रहा हूँ। और ये आ गया थर्ड पेयर। तो पेयर की जब बात हो रही है कि दो flagella इसमें इंक्लूड होंगे, तो यानी टोटल कितने flagella हुए? आठ, राइट? वन टू थ्री और लास्ट में आपके पास दिस वन। सो बहुत ज़्यादा बड़ा साइज हो गया इनका, राइट। एनीवेज, तो आप इन चीज़ों को ऑलरेडी जो है इंडिविजुअल कंपोनेंट्स को डिज़ाइन कर सकते हैं और इस तरह उनको प्लेस करके तो एक तरह से फ्लैजेलर अपीयरेंस आ जाती है इसमें <clears throat> Giardia में। <clears throat> सॉरी, ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ कि अब जो human face kind of features इसमें आपको दिखेंगे, बट वो ह्यूमन फेस फीचर्स नहीं है, वो आंखें नहीं हैं, ये मूछें नहीं हैं, ये बाल नहीं है, not those are, those are not these features, but ऐसा लगता है कि Giardia में ये सारी चीज़ें प्रेजेंट हैं, तो इस वजह से इसका एक इंटरेस्टिंग सा लुक आ जाता है। flagella की जब हम बात करते हैं इन जनरल, flagella आपको पता है कि लोकोमोटरी ऑर्गन है, करेक्ट। लोकोमोशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, पैथोजेनिसिटी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इन्फेक्शन काउज करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें एक पर्टिकुलर फीचर रहता है, इसका motion रहता है flapping wing kind of motion इसमें रहेगा और एक कोऑर्डिनेटेड बीटिंग ऑफ flagella इसमें रहती है। ये हेयर लाइक प्रोजेक्शंस हैं जो कि एंटीरियर एंड से जो है आपके पैरासाइट्स के ज़्यादा हैं और नेक्स्ट इज क्योंकि ये कनेक्टेड है तो आपको ऐसा लग रहा होगा कि एंटीरियर मिडल पोस्टीरियर, बट ये कनेक्टेड रहते हैं। मैं जो कनेक्टेड स्ट्रक्चर है, कनेक्टिंग स्ट्रक्चर, उसको भी बनाऊंगा। नेक्स्ट जो फंक्शन इसका रहता है वो है सेंसरी। ये motion, सराउंडिंग motion को भी सेंस कर लेते हैं। तो दो चीज़ें होंगी, तो लोकोमोशन यानी मूवमेंट और दूसरा जो है सेंसरी फंक्शन इसमें आ जाता है। अब इसके बाद हम not rather going into this structure, but इसको डिस्कस कर लेते हैं जो कि जो कि बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है Giardia का, which is sucking disc. Sucking disc जो है उनका क्या रोल रहेगा, एज द नेम इंडिकेट्स इनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है कि न्यूट्रिएंट्स को अब्जॉर्ब करना है, राइट। तो ये तो नाम से ही क्लियर है। साथ ही साथ इसमें आप देखेंगे तो इसका एक स्ट्रक्चर के बारे में बात करूं, कॉन्केव स्ट्रक्चर रहेगा इनका, यानी कॉन्वेक्स तो हो गया आपका इस तरह से अगर शेप आ जाती है, कॉन्केव आपकी जब इस तरह से एक डिप होगा तो उसमें कॉन्केव शेप आ जाती है। अगर मैं ड्रॉ करूं तो ये आपका कॉन्वेक्स हो गया, राइट, और कॉन्केव आपका इस तरह से आ जाती है। तो इनकी शेप कुछ इस तरह से रहेगी अगर आप इसको साइड व्यूज़ का अगर आप देखें तो, करेक्ट। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जो आपको आ, समझने हैं। तो ये sucking disc होगी और उसके बाद इसके अंदर आ जाते हैं न्यूक्लियस। न्यूक्लियस में आएगा तो ये जो दो इलस्ट्रेशन मैंने डिज़ाइन की हैं वो आपकी न्यूक्लियस के लिए आ जाती हैं यहाँ पे।
और इसी वजह से आपको ऐसा लग रहा होगा कि it's a kind of a human, a very funny looking human face, but ऐसा है नहीं। और उसके अंदर आपके पास आ जाता है केरियोसोम्स। karyosome क्या हैं वो भी हम जानेंगे। एक बार मैं इसका इलस्ट्रेशन जो है वो डिज़ाइन कर लेता हूँ, then it will be very very easy for us to understand, correct? Okay, right. तो Giardia की बॉडी हमारे पास आ गई है, Giardia के हमारे दूसरे फीचर्स भी आ गए हैं, including nucleus, sucking disc. Sucking disc की हम बात कर रहे थे तो इसका जो कॉन्केव शेप स्ट्रक्चर रहेगा, इसमें रिंग ऑफ माइक्रोट्यूब्यूल्स रहते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहता है इसका attachment to the intestine, host intestine. Giardia की जैसे कि मैंने आपको बताया था कि ये डायरिया काउज करता है, यानी इसका अटैक रहेगा इंटेस्टाइन के ऊपर और वहाँ पे इनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहना, रहने वाला है attachment to the intestinal wall, तो उसकी ताकि वहाँ से जो है डायरेक्ट न्यूट्रिएंट जो है अब्जॉर्ब कर सकें, राइट। उसके बाद न्यूक्लियस अगर हम बात करें तो obviously we all know nucleus बहुत इंपॉर्टेंट है जेनेटिक इन्फॉर्मेशन के लिए। इसमें दो न्यूक्लियस हैं, इसका क्या रोल है, क्या इंपॉर्टेंस है, अभी तक उतना क्लियर नहीं है कि इसमें दो न्यूक्लियस क्यों है rather having just one nucleus, correct. तो एक ये पॉइंट आ जाता है। दूसरा, इसमें दो न्यूक्लियस होने के कुछ एक हाइपोथेसिस भी दी गई है कि ये बेटर यू नो अडेप्टेबिलिटी के लिए रिस्पॉन्सिबल रहता है, जिसमें क्योंकि अगर आपके पास दो न्यूक्लियस हो जाते हैं that means you have availability of genetic material for the cell, it can produce various proteins, correct. ज़्यादा बिजी नहीं रहेगा, तो एक ये भी इंपॉर्टेंट फीचर आ जाता है इसमें। बाकी इसका जो है थोड़ा डिटेल में अभी स्टिल रिसर्च इसके ऊपर हो रही है कि क्या इसका इंपॉर्टेंस है। नेक्स्ट karyosome, मैंने बात की ये जो ब्लैक कलर स्ट्रक्चर है ये karyosome आ जाते हैं। चलिए साथ ही साथ ऐसा कर लेते हैं कि इनको लेबल भी हम लोग कर लेते हैं। तो flagella की हमने बात करी, मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ कि इसमें चार पेयर रहेंगे, sucking disc आपकी आ जाती है ओवर here जो थोड़ी सी पर्पल कलर में है, देन न्यूक्लियस आ जाता है इसमें जो कि हमारा थोड़ा सा ये येलो कलर है, और उसके बाद उसके अंदर आ जाता है karyosome, करेक्ट। तो इसको ब्लैक कलर आपकी ऑर्गेनेली जो आती है वो karyosome हो गया। नेक्स्ट हमारे पास आता है axoneme and parabasal body. What is parabasal body, what is axoneme, ये जानना हमारे लिए ज़रूरी हो जाता है। हमारे पास दो ही स्ट्रक्चर बचे हैं, इनको भी मैं ऐसे कि एडजस्ट कर लेता हूँ यहाँ पे, करेक्ट। तो ये जो इलस्ट्रेशन अभी मैं यूज़ कर रहा हूँ ये parabasal body के लिए है। अब मुझे जो ये जो स्ट्रक्चर्स हैं इनको ऑन द टॉप लाना पड़ेगा, नहीं तो ये इलस्ट्रेशन अच्छी नहीं लगेगी हमारी, राइट। और उसके बाद हमारा स्ट्रक्चर आ जाता है parabasal body का, which is also on the top. तो ये इसको भी लेबल कर लेते हैं हम लोग। This one is your parabasal body and this one is your axoneme, correct. अब इनके बारे में भी जान लेते हैं ताकि जो है हमारा टोटल कंप्लीट हो जाए ये वीडियो जिसमें हमने सारी चीज़ें कवर कर ली हैं, at least structure of Giardia. See कितना ईजी था इसको डिज़ाइन करना, करेक्ट। जब ये डिज़ाइन हो जाता है तो, तो इसका काफ़ी बढ़िया जो है इलस्ट्रेशन इसकी दिखती है। तो आप देख पा रहे होंगे इस वक्त Giardia जो है हमने कंस्ट्रक्ट कर लिया है और इस पर सारे कंपोनेंट लेबल कर चुके हैं हम लोग। Axoneme की हम लोग बात करें तो axoneme क्या है? Axoneme is very very important for, for flagella of Giardia. अब Giardia की जब हम बात करते हैं तो इसमें स्पेसिफिक स्पीशीज़ की हम बात करें, ये आप ध्यान रखिएगा, Giardia lamblia, L A M B L I A, lamblia. तो Giardia लैम्ब्लिया में जो axoneme है it's a microtubule based structure responsible for its unique Wave like motion of Giardia flagella. तो Giardia के जो flagella है उसमें इतना motion होता है क्योंकि इसमें जो axoneme है इसकी वजह से ये motion होता है, राइट। तो दे आर कनेक्टेड। नेक्स्ट इसमें parabasal body की हमने बात की। Parabasal body is another important structure, बहुत ही स्पेशलाइज्ड ऑर्गेनेली है, very closely sitting to the axoneme, बहुत नज़दीक है इसके। इसका रोल जो है एक तरह का नोन है कि ये हाइड्रोजीनोसोम लाइक फंक्शन इसका रहता है। हाइड्रोजीनोसोम, आपने ये चीज़ याद रखनी है, हाइड्रोजीनोसोम का रोल रहता है रेस्पिरेशन में, energy metabolism में बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहता है, उसी तरह का इसका रोल रहता है इनके सब Giardia. अब इंटेस्टाइन में क्या होता है कि लो ऑक्सीजन कंडीशंस रहती हैं, लो ऑक्सीजन कंडीशंस रहेंगी तो उसमें Giardia को एक अलग तरह से अपने आप को अडाप्ट करना पड़ेगा। उसके लिए parabasal body प्रेजेंट है जो कि इसको अडाप्ट करने में हेल्प करती है। और दूसरा जो है इसको एक तरह से इसकी इसकी सर्वाइवल को प्रमोट करती है under oxygen deficient conditions, correct. तो ये आपका स्ट्रक्चर रेडी है, ये हमने बना लिया है Giardia, सारी चीज़ें हम डिस्कस कर चुके हैं इसके फंक्शंस। अब इसकी लाइफ साइकिल के बारे में भी कुछ एक बातें हम लोग डिस्कस करेंगे, इसके विरुलेंस फैक्टर, पैथोजेनेटिक कंट्रीब्यूटर्स, कौन कौन से फैक्टर्स रहेंगे इसमें जो कंट्रीब्यूट करेंगे इन सारी चीज़ों के लिए, वो भी जानना बहुत ज़रूरी हो जाता है। तो प्लीज़ बने रहिए चैनल के साथ, और इसी तरह की वीडियो आपको पसंद है तो ज़रूर देखिए वो वीडियो, आपके लिए काफ़ी जो है हेल्प होंगे, हेल्प करेंगे वो आपकी स्टडीज़ में, प्रोजेक्ट्स में काफ़ी हेल्पफुल रहेंगे। और इसी तरह के अगर आप आपको और भी वीडियो देखने हैं, कोई टॉपिक आपको समझ नहीं आ रहा है, कॉम्प्लेक्स एक कॉम्प्लेक्स टॉपिक को भी बड़े सिंपल वे में ब्रेक ब्रेक करके हम लोग आपके लिए लेके आएंगे, और ताकि आपको पूरा समझ में आ सके कि किस तरह से जो है ये जो मैकेनिज्म रहेगा पर्टिकुलर टॉपिक में, या जो है वो इन्फॉर्मेशन रहेगी उस पर्टिकुलर टॉपिक में, राइट। तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में आप अपनी फीडबैक डालना भूलिएगा नहीं। साथ ही साथ अगर आपको चैनल का कंटेंट पसंद है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बने रहें चैनल के साथ, देखते रहें वीडियोस, और ताकि आपकी जो है वो इन्फॉर्मेशन भी बढ़े। और साथ ही साथ अगर आप सब्सक्राइब करेंगे तो आपको ये जो है इसको बार बार ढूंढने की जरूरत नहीं पड़ेगी वीडियो को, ये सारा कंटेंट अवेलेबल रहेगा। और साथ ही साथ आप दूसरों के साथ भी शेयर कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि आपके एग्जाम हो गए हैं, आप आप जॉब कर रहे हैं, लेकिन इन फ्यूचर भी आपके जो हैं वो कुछ नोन नोन होंगे, वो ये ये पर्टिकुलर टॉपिक जानना चाहेंगे तो आप उनके साथ भी शेयर कर सकते हैं। तो बने रहिए चैनल के साथ और मुझे ज़रूर अपनी फीडबैक दीजिए, और साथ ही साथ अगर आपको पसंद आए वीडियो तो इसको लाइक ज़रूर कीजिए। तो चलिए दोस्तों, मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।